अभी हाली में मध्य प्रदेश से एक वीडियो सामने आया था जिसमें एक सक्स आदिवासी के उपर पे साप करता हुआ दिखाई दे रहा था कहा गया था कि जिस आदिवासी सक्स दसमत रावत के उपर पे साप किया था उसके तार सत्ता में बैठे लोगों से जुड़े हैं जिसको साबित करते हुए कुछ तस्वीरें भी सोसल मीडिया के सामने आई वीडियो वायरल होने के बाद सरकार एक्सन में आई और आरोपी प्रवेश सुकला को गृतार किया गया अब इस मामले में मध्यप्रदेश के सीम सिवराज सिंग चौहान का एक वीडियो सोसल मीडिया पर वायरल हो रहा है वीडियो में गवर करें तो मध्यप्रदेश के सीम दस्मत रावत के पैर धोते हुई नजर आ रहा है नियू जेजनसी एनाई की तरफ से एक वीडियो जारी किया गया है जिसमें गवर करें तो सीम सिवराज सिंग चौहान जमीन पर वैठे हैं और आजिवासी सक्स कुरसी पर वैठा है और वो थाल मंगते हैं और फिर सक्स के दोनों पैर को धोते हैं इसके बाद उसे माला पहनाते हैं और एक चादर से उसे वढ़ाते हैं इसके बाद दोनों के बीच बातचीत होती है। एक उजन ने इस वीडियो को सेयर करते भी लिखा कि दलितों के वोट हडपने के लिए महमा चाल चल रहे हैं। एक उजन ने कहा कि यदि चुनाओ नहोता तो कोई कार्यवाही नहोती। चुनाओ को देखते हुए कार्यवाही हुई है। यही है वोट की ताकत। कमल कुमार नाम के उजन लिखा कि सीयम आवाज का सफाई कर्मचारी भी हो सकता है। संजीव कुमार ने लिखा कि अरे भाई सब जगह अलग-अलग है तो आदमी भी अलग दिखेगा। न देखकर नहीं रहे हो वो भी मुख्यमम्त्री जी के सामने है। स्यूपाल कस्यप नाम के उजन लिखा कि चितर में साफ दिखता है कि वो आदमी अलग है। एक उजन ने कहा कि यही राजनीती है। तिवारी नाम के उजन लिखा कि सही कहा मैम मुझे सोची समझी प्रिप्लानिंग स्कृप्ट लग रही है। साइध ये वोट बैंग की राजनिती की है मुख्यमंत्री जी ने पर उन पर एक गलती हो गई इस क्रिप्ट में उन्होंने आदमी ही बदल डाला वाह मुख्यमंत्री जी। तुरेश कुमार सिंग्जी ने लिखा कि वही है मुख्यमंत्री की सामने लाया गया है तो अच्छे से तयार करके लाया गया है। राजीव निगम जो की पेसे से एक कामेडियन है उनका कहना है कि उसके पैर धोकर आज हमने पाप धो लिये हैं। पुलके सिंग्जी ने लिखा नवटंकी बाजी में नंबर वन है। पुलके से एक कामेड़ी में अच्छे से एक कामेड़ी में लिखा नवे हैं।